नमस्कार स्वागत है आप सभी का मैं हूँ आपके साथ मम्ता इंडिया दिस वीक कारिक्रम के खबरों की ओर बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले नज़र डालते हैं हेड्लाइन्स पर भारत में कोरोना का बढ़ता के है देश में कोरोना से संक्रमित लोगों का आकड़ा 700 के पार जिसमें से 17 लोगों ने गवाई जान देश में किस दिन का हुआ लोकटाउन भारत को इलक्ट्रोनिक विनिर्मान का हब बनाने की योजना को मन्जूरी उद्देश घरिलू विनिर्मान को बढ़ावा देना कोरोना के दौरान लॉकडाउन यूपी श्रमिक भरन पोशन योजना की हुई शुरुवात धिहारी मजदूर और ठेला खोंचा लगाने वालों को दी जाएगी एक हजार रुपे की सहाइदा और कोरोना के बढ़ते कहर के चलते सरकार का बड़ा फैसला फिलहाल नहीं होगी जनगर्णा और NPR पहला चरण हुआ इस्थागित कोरोना वाइरस के बढ़ते कहर और संक्रमित मामलू को देखते हुए 22 मार्च को पूरे देश में प्रधान मंत्री द्वारा जनता कर्फ्यू का आवाहन किया था जहां पूरे देश ने इसका समर्थन किया वहिचू के कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है और सोशल डिस्टेंसिंग ही इससे बचाव है इसको देखते हुए कोरोना वाइरस के फैलने की सिरीज को तोड़ने के लिए 24 मार्च 2020 को रात 12 बज़े से पूरे देश में समपूर्ण लॉकडाउन कर दिया गया यह लॉकडाउन 21 दिन तक रहेगा जो 14 अप्रेल तक होगा लॉकडाउन में कौन से दुकाने खुलेंगी लॉकडाउन में केमिस्ट की शॉप, मेडिकल एक्विप्मेंट की दुकाने, लैब और राशन की दुकाने खुली रहेंगी डॉक्टर के यहां जाने की अजाज़त है, अस्पतार, डिस्पेंसरे, क्लिनिक, नर्सिंग होम खुले हैं, पैट्रोल, CNG, LPG, PNG जैसे सेवाएं चालू हैं आपको बता दे, जनवेतरन प्रनाली वाली और आम राशन की दुकाने खुली हुई हैं, वहीं फल और सबजी, देरी और दूद, चारी की दुकान खुली हैं, वहीं प्राइवेट गाडियों के संचालन के जासत भी बेहर जरूरी हालात में होगी, लोगों को केवल मेडिकल जरूरत के लिए राशन, दवा, दूद और सबजी खरीदने जाने की जासत होगी, खाने, दवाईयों, मेडि वहीं बैंक, बीमा दफ्तर, एटियम खुले हैं, प्रिंट और इलेक्ट्रोनिक मीडिया काम कर रही हैं, अब आपको बता दें कि लॉगडाउन में क्या बंद हैं, सारवजनिक इस्थान जैसे मॉल, हॉल, जिम, स्पा, स्पोर्ट्स, क्लब सब बंद हैं, सभी रेस्टरॉ इसा में सोशल, पॉलिटिकल, स्पोर्ट्स, एंटेइन्मेंट, अकैडमिक, कल्शल कारेक्रमों की इजाज़त नहीं है, वहीं सभी फैक्ट्रिया, वरक्शॉप, ओफिस, गोदाम, हफ्ते में लगने वाली बाजार सभी बंद हैं, वहीं केंदर और राजसरकारों और ट्रांसपोर्ट बंद कर दिये गए हैं, बस या ट्रेन सेवाएं नहीं चल रही हैं, आपको बता दे सभी घरेलू और अंतराश्य उडाने रद हैं, किसी तरह का निर्मान कारे फिलहाल बंद रहेगा, सभी तरह कि धार्मिक स्थान बंद रहेंगे, यहां तक कि आपको बत अस्थिती में ऐसा कर चुके हैं, भारत में लोगों को घरों में रखने के लिए कर्फ या धारा एक सुचवाली से जैसे कानून का सहारा लेते आ रहे हैं, लॉकडाउन का इस्तिमाल भारत में पहली बार हो रहा है, इस कारत यह है कि जरूरी सेवाओं को छोड़कर सब कु लगाई जा रही है, आपको एक बार फिर से बता दें कि लॉकडाउन के स्थिती में इसको फॉलो करना बेहद ही जरूरी है, क्योंकि यही एक मात्र ऐसा रास्ता है, जो कोरोना वाहरस से हमको बचा सकता है केंद्री मंत्री मंडल ने हाल ही में संशोदित इलक्ट्रोनिक्स विनिर्मान क्लस्टर यूशना को मनजूरी प्रदान की, इसका उदेश्य इलक्ट्रोनिक्स विनिर्मान क्लस्टर के जरिये साजा सुविधाओं के साथ विश्वे स्तरिये बुनियादी धाचे का विकास क जारी एक बयान में कहा गया है कि सरकार ने व्यापक स्तर पर Electronics विनिर्मान के लिए उत्पादन प्रत्साहन योशना को भी स्विक्रिती दी है आईए आपको बताते हैं इस योशना का उद्देशे इस योशना का उद्देश घरेलू विनिर्मान को बढ़ावा देना और मोबाइल फोन विनिर्मान और विशिष्ट इलेक्ट्रोनिक उपकर्णों में बड़े निवेश को आकर्शित करने के लिए प्रत्साहन देना है ये प्रत्साहन राशी उत्पादन से जुड़ी होगी इस योशना के तहट सरकार द्वारा भारत में मोबाइल और संबंदित उपकर्णों के विनिर्मान पर बल दिया जाएगा आपको बता दें केंद्र सरकार द्वारा इस इक शेत्र में 20 लाख करोड रुपए का निवेश किया जाएगा जिसके परिणाम स्वरूप अगले 5 वर्षों में 25 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा आईए इससे होने वाले लाभों के वारे में आपको बताएग यो में जताई जा रही है कि इससे 2025 तक 10 लाख करोड रुपए का रेविन्यू पैदा होगा आपको बता दे मुबाईल मैनुफेक्ट्रिंग को बढ़ावा देने के साथ ही कैबिनेट ने इलेक्ट्रोनिक्स कॉंपोरेंट और सेमी कंडक्टर के निर्मान को प्रसाहन देने के लिए 3,285 करोड रुपए का पैकेज मनजूर किया है ये स्कीम पुंजी गत खर्चों पर 25 फीसिदी का फाइनेंशल इंसेंटिव देगी इस स्कीम से 6,00,00 प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार पैदा होगा आपको बता दे इलेक्ट्रोनिक्स मैनुफेक्चरिंग क्लस्टर के लिए कैबिनेट ने 3,762 करोड रुपए का बजट मनजूर किया है ये राशी अगले 8 साल में खर्च की जाएगी ये स्कीम प्रोजेक्ट लागत की 50% तक वित्तिय मदद देगी वही इस योशना के साथ अन्य योशनाओं को मनजूरी भी दी गई इसके अतरेक केंद्रिय मंत्री मंडल ने 3 थोक औशद पार्कों में साजा विनिर्मान सुविधाओं को वित्तिय सहायता उपलब्द कराने के लिए थोक औशद पार्क फ्रतसाहन योशना को भी मनजूरी दी है इसके तहट अगले 5 वर्षों में 3000 करोर रुपे का आवंटन किया जाएगा आपको बता दे थोक औशद पार्क योशना से देश में थोक में औशदियों के निर्मान की लागत कम होने और अन्य देशों पर निर्भरता घटने की संभावना जताई गई है देश में महतुपून आरंबिक सामगरी औशदियों नत्वों और एक्टिफ फार्मासिटिकल इंग्रीडियन के घरिलू विनिर्मान को बढ़ावा देने के लिए उत्पादन से जुड़ी प्रुचाहन योशना को भी मनजूरी दे दी गई है इस योशना के लिए अगले आठ वर्ष में 6,940 करोड रुपे का आवंटन किया जाएगा आपको बता दे मंत्री मंडल ने राश्ट्री आयूश मिशन में आयूश स्वास्ते और वेलनेस केंद्रों में आयूशमान भारत के दाइरे में लानी की भी मनजूरी दी है इसका उदेश दूसरे और तीसरे स्थर के स्वास्ते देख भाल केंद्रों पर बोच कम करना है उत्तरप्रदेश में ऐसे लोगों की मदद करने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने श्रमिक भरन पोशन योशना की शुरुवात की है इस योशना के तहट ग्रामीन और शहरी क्षेत्रों में रहने वाले ध्यारी मजदूरों और ठेला खोमचा लगाने वाले लोगों को बंद के दौरान एक हजार रुपे की सहायता मुहाया कराई जाएगी इसके अलावा जो लोग इससे वंचित रह जाएंगे और किसी भी योशना का लाब नहीं पा रहे हैं उन्हें भी एक हजार रुपे की सहायता राशी उपलब्द कराई जाएगी इसके लिए सभी जिलादिकारियों को निर्देशित कर दिया गया है और सभी जनपदों को परियाप्त धनराशी भेजी जा चुकी है मुखे मंत्री योगी आधितिनात के मुताबिक अंतियोदे राशनकार धारक निराश्रित वृध्यावस्ता पेंशिन पाने वाले दिव्यांग जन पेंशिन भोगी निर्मान श्रमिक और प्रतित दिन कमाने वाले श्रमिकों को सरकार निशुलक राशन उपलब्द करा रह इसके तहट 20 किलो गेहूं और 15 किलो चावल की वेवस्था की गई है उत्तर प्रदेश के अंदर घुमन्तु जैसे खेला, खोमचा, रेडी और रिक्षा चलाने सापताहिक बाजार के दुकानदारों को मिलाकर लगभग करीब 15 लाख लोग हैं इनके लिए भी राजसरकार 1000 रुपे की राशी भरन पोशन के लिए ततकार रूप से देगी ये राशी प्रत्यक्ष हस्तांतरित लाब के जरिये उनके खाते में भी सीधे भेजी जाएगी इनका डेटाबेस नगर विकास द्वारा अगले 15 दिनों में तयार किया जाएगा इस योशना की वज़े से राजसरकार पर करीब 500 करोड रुपे आर्थिक बोज आने की संभावना है इसके अलावा मुख्यमंत्री ने मनरेगा के मजदूरों को तुरंत मजदूरी का भुकतान करने का निरदेश दिया है केंदर सरकार द्वारा इसके लिए करीब 556 करोड की धनराशी का भुकतान मार्च 2020 में ही किया जाएगा इसी के साथ अंत योदय यूशना मनरेगा और श्रम विभाग में पंजेकरित निर्मान श्रमिक एवं ध्याड़ी मजदूरों को एक महीने का निशुल्क राशन अप्रेल में उपलब्द करवाए जाने के निरदेश दिये गए हैं इस पर करीब 64 करोर 50 लाग का खर्चाएगा ये अनाज PDS दुकानों के माध्यम से बाटा जाएगा कोरोना वाइरस की चलते राज्य में बंदी है जिसकी वज़े से सारे काम धंदे सब बंद पड़े हैं सारे मजदूरों को लोटा दिया गया है अब इन के असर की परताल के लिए वित्त मंत्री सुरेश खन्ना की अगवाई में एक समिती का गठन किया था इस कमेटी की रिपोर्ट को देखते हुए राजसरकार ने धियारी मज़ूरों के लिए भरन पोशन के भत्ते की मनजूरी दी है इस योजना के कार्यान वयन के लिए जिल संदित नगन निकायों के आयुक्तव अधिशाशी अधिकारी की समितियां बनाए गई हैं इन समितियों के संस्तुति पर एक हजार रुपए हर महेने की मदद इन लोगों के खाते में पहुचाए जाएगी केंद सरकार ने कोरोना वाइरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए 25 मार्च 2020 को बड़ा फैस्ला लिया केंद सरकार ने कोरोना वाइरस के कारण उत्पन महामारे की स्थिती को देखते हुए जनगरना 2021 के पहले चरन और राश्ट्रिय जनसंख्या रजिस्टर को अपडेट करने के कार्य को अकले आदेश तक इस्थागित कर दिया है आपको बता दे ग्रहमंत्राले की ओर से 25 मार्श 2020 को इस बात की पुष्टी की गई है NPR को लेकर कई महीनों से देश में विरोध प्रदर्शन चल रहा था हाला कि कोरोना वाइरस के खत्रे को देखते हुए लॉकडाउन के बाद प्रदर्शनकारियों को हटा दिया गया वहीं आपको बता दे प्रदर्शनकारियों का मानना था कि ये उनकी नागरिकता अधिकार का हनन है और इससे वो देश में रहते हुए भी विदेशी घोशित कर दिये जाएंगे सरकार ने कई अवसरों पर ये बताया कि इससे किसी नागरिक को घबराने के आवशकता नहीं है ये केवल जनगर्णा की एक प्रक्रिया है सरकार ने कहा कि NPR आउनलाइन माध्यम से होगा जिससे देश में होने वाली साल 2021 के जनगर्णा में नागरिक अपना नाम दर्ज करा सकते है आपको बता दे NPR की प्रक्रिया 1 अप्रेल 2020 से शुरू होने वाली थी जहां NPR हाउस लिस्टिंग और जनगर्णा 2021 का काम 1 अप्रेल से 30 सितंबर के बीच होना था वहीं ग्रेम अंत्राले के स्टेंडिंग कमेटी ने मार्च 2020 में दिमांड फर ग्रांट्स 2021 की रिपोर्ट राजसभा में रखी थी इस कमेटी के अध्यक्षता कॉंग्रिस सांसत आनन शर्मा कर रहे थे रिपोर्ट में का गया है कि NPR फॉर्म 2020 में मातापिता के जन्म स्थान और उनकी जन्म तिथी को लेकर सवाल पूछे गए हैं जिसपर सरकार का तर्था कि इससे बैक एंड डेटा प्रोसेसिंग और मजबूत होगा गौर तलब है कि कई राज्यों में NPR को लेकर आपत्ती जाहिर की गई केंद सरकार ने कोरोना के चलते लोकडाउन की वज़े से आये आर्थिक प्रभाव को देखते हुए 26 मार्च को आर्थिक राहत पैकेज का एलान किया इसका एलान करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीता रमन ने आर्थिक पैकेज में कुछ खास पेशकश की वित्त मंत्री ने लॉकडाउन के मद्धिनजर सीधे सीधे प्रभावित गरीव और धियाडी मजदूरों और गाउं में रहने वाले लोगों के लिए एक दशावला साथ लाख करोड के राहत पैकेज की घोशना की साथ ही वित्त मंत्री ने निर्मान क्षेतर से जुड़े तीन करोड पांच लाख मजदूरों के लिए 31,000 करोड रुपे के फंड के सदुपयोग के लिए राजिसरकारों को निर्देश दिये वित्त मंत्री ने कहा कि कोरोना वाइरस की रोक थाम के लिए भी इस कोश का इस्तिमाल किया जाएगा इसके अलावा ऐसे कंपनिया जिनमें 100 से कम करमचारी काम करते हैं और जिनमें 90 फीसद करमचारियों का वेतन 15,000 रुपे से कम है उनके करमचारियों के EPFO खाते में सरकार अगले 3 महेने तक करमचारी और कमपने की तरफ से पैसे जमा करेगी सरकार दोनों की तरफ से 12-12 प्रतिशत का युगदान करेगी इस कदम से तकरीबन 80 लाग से ज्यादा मज़ूरों को फायदा होगा संगटित क्षेत्र के करमचारियों के लिए EPFO के रेगुलेशन में बदलाव किया जाएगा अब करमचारी अपने प्रोविडिन्ट फंड खाते से 75 फीसद राशी या 3 महेने की सेलरी जो भी राशी कम हो उसकी निकासी करने में सक्षम होंगे एक बार धन निकासी करने के बाद ये पैसे उन्हें वापस नहीं करने होंगे कोरोना वाइरस के खिलाफ लडाई में कई लोग प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तोर पर अपनी भूमी का अदा कर रहे हैं इनमें डॉक्टर पैरामेडिकल स्टाफ सफाय करमचारी आदी शामिल है ऐसे लोगों को राहत देने के मकसद से सरकार ने इन लोगों के लिए 50 लाख के बीमा कवर की घोशना की है लोगडाउन के दौरान राशन की समस्या से जूज रहे असी करोड गरीबों और ध्यारी मजदूरों को प्रधार मंत्री गरीब कल्यान अन्य योशना के तहट खाद्य राहत दी जाएगी ऐसे लोगों को 5 किलो गेहूं ये चावल पहले से मिल रहा था नए एलान में अब सरकार ऐसे लोगों को 5 किलो ग्राम राशन अगले 3 महिने तक मुफ्त में देगी ऐसे लोगों को अब अपनी पसंद की 1 किलो दाल हर महिने मुफ्त बाटी जाएगी सरकार का लक्षे है कि कोई भी नागरिक भुका नहीं रहेगा हर एक नागरिक को खाने के लिए राशन मुहाया कराय जाएगा वित्तमंत्री सीतरमन ने अपने पैकेज में किसानों को भी राहत दी है किसानों को पीम किसान सम्मा निधी यूशना के तहट 6,000 रुपे दिये जाते हैं नई घोशना में उन्हें 2,000 रुपे सीधे तोर पर दिये जाएंगे इस फैसले से लगबग 8 करोड 59 लाग किसानों को इस मुश्किल वक्त में मदद मिलेगी ये धनराशी अप्रल के पहले सप्ता में किसानों के खाते में डाल दी जाएगी ग्रामेनिक शेत्रों में मनरेगा के तहट काम करने वालों को पहले 182 रुपे मिलते थे नई घोशना में ये रकम बढ़ा कर 200 रुपे कर दी गई है इससे अमूमन 5 करोड परिवारों को मदद मिलने की उम्मीद की जा रही है गरीब वरिष्ट नागरिकों, विदवाओं और दिव्यांगों को भी नई घोशना में फाइदा पहुचाया गया है ऐसे लोगों के खाते में 3 महिने तक 1000 रुपे प्रत्यक्ष, हस्तांतरित लाब या DBT के जरिये भेज जाएंगे जो महिलाएं जन धन योशना के तहट खाता धारक हैं, ऐसी महिलाओं के खाते में 500 रुपे की राशी DBT के जरिये भेजी जाएगी इस लगबग 20 करोड महिलाओं को फाइदा मिलेगा वित्मंत्री ने सबका साथ सबका विकास के मद्दे नजर 8 करोड से ज्यादा गरीवी रेखा से नीचे आने वाली महिलाओं को खुश खबरी दी है उजवला योशना के तहट इस मुश्किल वक्त में ऐसी महिलाओं को 3 महिने तक LPG सिलेंडर मुफ्त में दिया जाएगा अपनी घोशना में वित्मंत्री ने 63 लाख स्वयम सहायता समू को 20 लाख रुपे तक का कर्ज देने की बात कही है इन समू को ये कर्ज बिना किसी कोलेटरल के दिया जाएगा इससे स्वयम सहायता समू से जुड़े करीब 7 करोड परिवारों को इसका लाख मिलेगा पहले ऐसे कर्ज की सीमा 10 लाख रुपे थी आपको बता दे कि वित्तमंत्रे निर्मला सीतरमन ने 24 मार्च को आयकर और GST रिटर्न दाखिल करने की समय सीमा बढ़ा दी थी 2018 के लिए आयकर रिटर्न दाखिल करने की अंतिमती थी और पैन से आधार को जोडने के लिए आखरी तारीख को तीन महीने बढ़ा कर अब 30 जून कर दिया गया है इसके अलावा GST सालाना रिटर्न दाखिल करने की आखरी तारीख को भी 31 मार्च से बढ़ा कर जून के अंतिम सप्ता तक कर दिया गया है कोरोना के खिलाव के इंद सरकार की इस मुहीम में इन आर्थिक सहुलियतों से एक नया बदलाव आने की उम्मीद की जा रही है कोरोना के खिलाव चलने वाली ये जंग कितनी लंबी होगी ये कहना अभी मुश्किल है लेकिन इस एलान से सरकार ने समाज के हर नागरिक और खास कर पिछड़े तबके के लोगों में एक नई उम्मीद की किरण जगाई है चलिए अफटाफट नज़र डालते हैं इंडिया दिस वीक की खास सेग्मेंट राउंड अप पर 24 मार्च को मनाया गया विशु तपैदिक दिवस विशु भर में पतेक वर्ष 24 मार्च को तपैदिक दिवस या टीवी दिवस मनाया जाता है आपको बता दे इस दिन विमारी के बैक्टीरिय की फहचान हुई थी डॉक्टर रोबर्ट कोच ने 24 मार्च 1882 को या एलान किया था कि उन्होंने माइक्रो बैक्टीरिया टूबरिक लॉसेज का पता लगा लिया है जो इंसानों में तपैदिक की विमारी के लिए जिमिदार है यही वज़़ है कि दुनिया भर में 24 मार्च को विश्व तपैदिक दिवस के तौर पर मनाया जाता है जुलाई 2020 में किया जाएगा भारत की पहली हाइपर लूप प्रतियोगिता का आयोजन आये टी मदरास में जुलाई 2020 में हाइपर लूप पॉट का आयोजन किया जाएगा इस प्रतियोगिता का आयोजन विश्व इस्तर पर किया जाता है जिसे स्पेस एक्स द्वारा वित्पोषित किया जाता है हाइपर लूप एक लूप होती है जिसके माध्यम से एक पॉड यात्रा करता है इसके द्वारा यात्रा का समय बहुत कम हो जाता है क्योंकि पॉड हवा प्रतिरोत के बिना ट्यूब में यात्रा करती है रिजर्व बैंक ने लिया 30,000 करोड के बॉंड खरीदने का फैसला रिजर्व बैंक ने COVID-19 संकट के बीच 30,000 करोड रुपे से अधिक के बॉंड खरीदने का फैसला किया है रिजर्व बैंक निका कि दो किष्टों में 24 मार्च और 30 मार्च को 15-15,000 करों रूपे लगाए जाएंगे भारती रिजर्व बैंक कोरोना वाइरस संक्रमन को देखते हुए वितिये इस्थिर्था बनाए रखने के लिए नक्ति प्रवाह बढ़ाएगा कोरोना वाइरस के चलते विशु भर में अर्थ विवस्ता सुस्ति के दोर से गुजर रही है केंदर सरकार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर MyGov Corona Helpdex की शुरुवात की कोरोना वाइरस को लेकर लोगों के बीच फैली आशंकाओं को कम करने के लिए केंदर सरकार ने वाट्सअप पर ओफिशल चैट बोर्ट लॉंच किया है इसे MyGov Corona Helpdex नाम दिया गया है इससे संपर करने के लिए लोगों को अपने फोन से 9013-151515 नंबर को सेफ करना होगा इसके बाद इस पर मैसेज भेज कर कोरोना वाइरस के बारे में जरूरी जानकारी ली जा सकती है शिवराज सिंग चोहान ने चौथी बार मध्यपरदेश की मुख्यमंत्री के रूप में शपत ले शिवराज सिंग चोहान ने मुख्यमंत्री पत की शपत लेने के बाद चौथी बार मध्यपरदेश की कमान सम्हा ली आपको बता दे वह पहली बार 29 नवंबर 2005 में मथ्य प्रदेश के मुख्य मंत्री बने थे इसके बार शिवराज सिंग चोहान 12 दिसंबर 2008 में दूसरी बार मुख्य मंत्री बने आपको बता दे उन्होंने 8 दिसंबर 2013 को तीसरी बार मुख्य मंत्री पत की शपतली थी 23 मार्च को मनाया गया शहीद दिवस ग्रेज हुकूमत ने 23 मार्च 1931 की मध्यरात्री को भारत के तीन सपू तो भगत सिंग, सुखदेव और राजगुरु को फासी पलटका दिया था इस बलिदान को याद करने के लिए 23 मार्च को देश भर में शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है आपको बता दे भगत सिंग केवल 23 साल के थे जब उन्हें फासी दी गई थी लेकिन उनकी खरांतिकारे विचार बहुत व्यापक थे आपको बता दे आजादी की लड़ाई से लेकर आज तक हर रैली आंदूलन और प्रदर्शनों में बोले जाने वाला नारा इनकलाब जंदाबाद पहली बार भगत सिंग नहीं बोला था लड़ाग के लिए आविशक बजट वाले विधै को मिली मन्जूरी राजसभा ने विद्वर्श 2021 के लिए जमु कश्मीर की एक लाग करोड रुपे और लड़ाग के लिए आविशक बजट वाले विधै को हाल ही में मन्जूरी दे दी है इस बजट में सरकार ने विकास कारियों के लिए पिष्टे बजट से करीब 27 प्रतिशत अधिक राशी आवंटित की है गौर तलब है कि 5 अगस 2019 को जमु कश्मीर और लद्दा को केंदर शासित प्रदेश बनाया गया था टाल दिये गए राजसभा चुनाओ में राजसभा की 55 सीटों के लिए 26 मार्च को चुनाओ होने थे लेकिन पूरे देश में बढ़ते कोरोना के प्रकोप के कारण इसी टालने का फैसला लिया गया है आपको बता दें कुल 17 राज्चों की 55 सीटों पर चुनाओ होना था राजसभा चुनाओ में राश्च्रवादी कॉंग्रेस पार्टी प्रमुख शरत पवार केंद्रे मंत्री रामदा सठावले और राजसभा की उप सभापती हरिवंश नाराइंट सिंग समें 37 प्रत्याशे निर्विरोध निर्वाचित हुए थे खेलों को बढ़ावा देने के लिए माताओं के सयोग सामाजिक नवाचार की हुई शुरुवाद हर्यान सरकार के द्वारा सामाजिक नवाचार की शुरुवाद की गई आपको बता दे नवाचारों के तहत यूव माताओं के सहायता लेने की योशना है ताकि उनके बच्चों को हर प्रकार की खेल गति वीदियो के लिए प्रोट साहित किया जा सके इस समाजिक नावाचार को नई दिशाप्रदान करने है तूँ खेल, महिला और बाल विकास सहित साथ विभाग कारे कर रहे हैं सरकार जल ही मदर्स for sports and fitness नामक एक एप भी लॉंच करेगी मनाया गया अंतराश्य वन दिवस हाल ही में 21 मार्श 2020 को अंतराश्य वन दिवस मनाया गया इसमें मैंग्रोव वनो के महत्व को स्वी कारकर ततकाल संरक्षन के आवशक्ता पर बल दिया गया आपको बता दे वन दिवस वर्ष 2020 का विशे वन और जै विविदिता यानी forest and biodiversity है ये दिवस परियावरनी इस्थिर्ता और खादी सुरक्षा में वनो के महत्व और महत्वण भूमिका के बारे में जागरुकता बढ़ाने के लिए प्रतिवर्ष 21 मार्च को अंतराश्य वन दिवस मनाया जाता है युकतराश्य महासवा 21 दिसंबर 2012 को वनों और जंगलों के पेड के सभी प्रकार के महत्व के बारे में जागरुकता बढ़ाने के लिए 21 मार्च को वैश्विक उत्सव के रूप में मनाया गया तो ये थी इस हफ़ते की तमाम ख़बरें अगले हफ़ते आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए मुझे दीजे जाज़त नमस्कार झाल